हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल majortarget पर। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के civics यानी कि political science के 30 मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जर्व क्वेश्चंस को बताएंगे। और दोस्तों ये जो 30 इंपॉर्टेंट ऑब्जर्व क्वेश्चंस है ना, पूरे civics यानी कि राजनीति विज्ञान का पूरा निचोड़ प्रश्न को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। ये सभी प्रश्न जो है ना 2023 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछे ही जाएंगे। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से जो है ना आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में काफ़ी सारे प्रश्न इसी वीडियो से मिलने वाला है। तो फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं ना, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए ना चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े अभी तक, तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइएगा। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. Simple इस नंबर को सेव कीजिए, आप हेलो कीजिए, आपको जो ना तुरंत व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से। उससे पहले आज का जो टेस्ट नहीं दिए ना, तो वीडियो समाप्त होने के बाद आप वेबसाइट पे जाइएगा, आज का धमाकेदार टेस्ट को दे दीजिएगा। और दोस्तों ये सभी प्रश्न जो है ना हम टेस्ट में भी सम्मिलित करेंगे, इसलिए क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर देखिए, आपको जो है ना यहाँ पे टेस्ट में काफ़ी हेल्पफुल मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ पे आज के प्रथम नंबर प्रश्न से, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण के साथ यहाँ पे प्रारंभ किया जा रहा है। तो फ्रेंड प्रश्न क्या कराए कि कौन सी सरकार सबसे अच्छी मानी जाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया राजतंत्र या फिर लोकतंत्र, या फिर ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है अफसरशाही, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है यहाँ पे जो सबसे अच्छी सरकार मानी जाती है ना, लोकतंत्र सरकार सबसे अच्छी मानी जाती है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि लोकतंत्र के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया लोकतंत्र में आस्था या फिर अशिक्षा या फिर सामाजिक समानता या फिर राजनीतिक जागृति। तो फ्रेंड लोकतंत्र के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा जो है ना अशिक्षा है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया अपने क्षेत्र से लगाव या फिर राष्ट्रीय हित या फिर राष्ट्रीय एकता, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है अलगाववाद। तो फ्रेंड है क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम क्या है, अलगाववाद है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्या कराए कि भारत में किस प्रकार के लोकतंत्र की व्यवस्था है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष और ऑप्शन सी है दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत सारे विद्यार्थी इस प्रश्न को जो है ना उससे मिस्टेक हो जाते हैं। तो भारत में जो है ना दोस्तों अप्रत्यक्ष प्रकार की लोकतंत्र की व्यवस्था है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है निर्धनता या फिर अशिक्षा या फिर विषमता या फिर विकास। तो फ्रेंड लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है? तो विकास है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है तीस मोस्ट इंपोर्टेंट है निचोड़ प्रश्न को देख रहे हैं जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे। इसलिए जो दोस्तों यहाँ पे आप कोशिश कीजिए कि एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। इससे हमको ये पता चलेगा कि आप जो है ना काफ़ी अच्छी तरीके से आपका जो है ना मतलब पढ़ाई जो है ना काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि भारत में वोट देने के न्यूनतम आयु कितनी है। ये भी प्रश्न जो ना बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे बारह वर्ष या फिर अठारह वर्ष या फिर इक्कीस वर्ष या फिर बाईस वर्ष। तो फ्रेंड भारत में वोट देने की न्यूनतम आयु क्या है? अठारह वर्ष है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड यहाँ पे सात नंबर प्रश्न क्या करा है कि बिहार में पंचायती राज संस्था कितनी स्तरीय है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको एक स्तरीय या फिर दो स्तरीय या फिर तीन स्तरीय या फिर चार स्तरीय। तो फ्रेंड है बिहार में पंचायती राज राज संस्था जो है ना त्रिस्तरीय है, यानी कि तीन स्तरीय है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि भारत में लोकतंत्र के समक्ष कौन सी चुनौतियां है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको भ्रष्टाचार या फिर जातिवाद या फिर परिवारवाद और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो फ्रेंड भारत में लोकतंत्र के समक्ष कौन सी चुनौतियां है तो वही आपको बताना है। तो यहाँ पे दोस्तों ये सभी हो जाएगा, भ्रष्टाचार है, जातिवाद है, परिवारवाद है, यानी कि यहाँ पर डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि सूचना के अधिकार से होते हैं लोग, क्या होते हैं वही आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको जागरूक या फिर क्रांतिकारी या फिर उग्रवादी या फिर समझदार। तो फ्रेंड है सूचना के अधिकार से होते हैं लोग, क्या होते हैं तो वही जागरूक होते हैं दोस्तों, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ना डेली धमाकेदार क्लास होता है और इनके साथ साथ जो ना दोस्तों हमारे वेबसाइट पे भी डेली ऑनलाइन टेस्ट लिया जाता है। इससे आपका पढ़ाई जो है ना काफ़ी अच्छी तरीके से होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास को रेगुलर कीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या करा है कि लिच्छवी गणतंत्र किस राज्य से किस ए, किस राज्य में अवस्थित है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको उत्तर प्रदेश में या फिर राजस्थान राज्य में या फिर बिहार राज्य में या फिर झारखंड राज्य में। तो फ्रेंड लिच्छवी गणतंत्र गणतंत्र जो है ना ये बिहार राज्य में अवस्थित है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हो महात्मा गांधी जी ने, या फिर मोरारजी देसाई ने, या फिर इंदिरा गांधी ने, या फिर जयप्रकाश नारायण ने। तो फ्रेंड बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व जो है ना जयप्रकाश नारायण ने किया था। ये प्रश्न जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है और दोस्तों ये प्रश्न जो है ना दस बार से भी ज़्यादा बार पूछा जा चुका है। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है ना बहुत इंपॉर्टेंट है और एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट कीजिए दोस्तों। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य से शुरू किया गया था, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको बिहार राज्य से, या फिर उत्तर प्रदेश राज्य से, या फिर आंध्र प्रदेश राज्य से, या फिर तमिलनाडु राज्य से। तो फ्रेंड ताड़ी विरोधी आंदोलन जो है ना ये आंध्र प्रदेश राज्य से शुरू किया गया था, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे हमारा सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये भी प्रश्न जो ना बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे कि चिपको आंदोलन का संबंध किससे है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको पेड़ काटने से, या फिर आर्थिक शोषण से, या फिर शराबखोरी से, या फिर कांग्रेस पार्टी के विरोध से। तो फ्रेंड है ये जो चिपको आंदोलन का जो संबंध है ना पेड़ काटने से है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या करा है कि सूचना के अधिकार संबंधी कानून कब बना। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया 2004 में, या फिर 2005 में, या फिर 2006 में, या फिर 2007 में। तो यहाँ पे आप सबको बताना है कि सूचना के अधिकार संबंधी कानून कब पारित हुआ था, तो 2005 में हुआ था दोस्तों, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ से शुरू हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको राजस्थान राज्य से, या फिर दिल्ली राज्य से, या फिर तमिलनाडु राज्य से, या फिर बिहार राज्य से। तो फ्रेंड सूचना के अधिकार आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी ना कौन सा राज्य से हुई थी, तो राजस्थान राज्य से हुई थी दोस्तों, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि भारत में उन्नीस सौ यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में 1977 में किस पार्टी को जीत मिली थी, यानी कि किस पार्टी को बहुमत मिली थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको तो कांग्रेस पार्टी को, या फिर जनता पार्टी को, या फिर कम्युनिस्ट पार्टी को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड भारत में 1977 में किस पार्टी को बहुमत मिली थी? तो जनता पार्टी को बहुमत मिली थी, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो है ना बोर्ड exam में पूछे जाएंगे। क्या कराए कि राजनीतिक दल का आशय है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अफसरों के समूह से, या फिर सेनाओं के समूह से, या फिर नेताओं के समूह से, या फिर व्यक्तियों के समूह से। तो फ्रेंड है ये जो राजनीतिक दल का जो आशय है ना व्यक्तियों के समूह से है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों, यानी कि यहाँ पर डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि राजनीतिक दल की न्यूज सर्वप्रथम किस देश में पड़ा? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको ब्रिटेन देश में, या फिर भारत देश में, या फिर फ्रांस देश में, या फिर अमेरिका देश में। तो फ्रेंड है राजनीतिक दलों की न्यूज सर्वप्रथम जो है ना ब्रिटेन देश में पड़ा था, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो ना बोर्ड exam में पूछे जाएंगे। अच्छी तरह से सभी क्वेश्चंस को याद करते हुए जाना है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है, तो यहाँ पे सरकार को, या फिर राजनीतिक दल को, या फिर संविधान को, या फिर न्यायपाल को। तो फ्रेंड है लोकतंत्र का प्राण जो है ना किसे माना जाता है, तो ये सभी को पता होना चाहिए। राजनीतिक दल को जो है ना लोकतंत्र का प्राण माना जाता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि दल बदल कानून किस पर लागू होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको सांसदों और विधायकों पर, या फिर राष्ट्रपति पर, या फिर उपराष्ट्रपति पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड ये जो दल बदल कानून है ना ये सांसद और विधायक यानी कि ये दोनों पर लागू होता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में हम लोग जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण है पूरे political science यानी कि civics राजनीतिक विज्ञान के जो ना तीस मोस्ट इंपोर्टेंट है objective question को बतला रहे हैं। ये सभी प्रश्न ना बोर्ड exam में पूछे जाएंगे। अगर आप इस बार exam देने वाले हैं ना तो ये सभी क्वेश्चंस को अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। और दोस्तों ये सभी क्वेश्चंस का जो है ना ऑनलाइन टेस्ट लेंगे, तो यहाँ पे सभी यहाँ पे क्लास को जरूर कीजिए शुरू से लेकर आखिरी तक, और यहाँ पे सभी क्वेश्चंस को याद कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो है ना जो कल टेस्ट लिया जाएगा ना काफ़ी धमाकेदार यहाँ पे सभी प्रश्न को मौजूद है कि लिया जाएगा यानी किया जाएगा जो बोर्ड exam में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों।
अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको मजबूत या फिर ढीली या फिर अति मजबूत या फिर कठोर। तो फ्रेंड गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर क्या होती है, ढीली होती है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या करा है कि भारत में आपातकाल की घोषणा कब हुई थी, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका 1970 में या फिर 1975 में या फिर 1977 में या फिर 1980 में। तो यहाँ पे भारत में जो आपातकाल की जो घोषणा हुई थी ना 1975 में हुई थी दोस्तों, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या करा है कि लोकतंत्र में निर्णय लिया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको जल्दी या फिर देर से या फिर तुरंत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड लोकतंत्र में जो निर्णय लिया जाता है ना देर से लिया जाता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि सांप्रदायिक राजनीति किस पे आधारित होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको धर्म पर या फिर जाति पर या फिर क्षेत्र पर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड जो सांप्रदायिक राजनीति होती है ना ये धर्म पर आधारित होती है, जो कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि भारत में कहाँ महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको लोकसभा में या फिर विधानसभा में या फिर पंचायती राज संस्था में या फिर मंत्रिमंडल में। तो फ्रेंड भारत में जो है ना पंचायती राज संस्था में आरक्षण की व्यवस्था है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि भारत की वित्तीय राजधानी के रूप में किसे माना जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको तो बेंगलुरु को या फिर नई दिल्ली को या फिर मुंबई को या फिर पटना को। तो फ्रेंड यहाँ पे भारत का जो फाइनेंशियल जो कैपिटल होते हैं ना, यानी कि वित्तीय राजधानी किसे माना जाता है, तो मुंबई शहर को माना जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। फ्रेंड प्रश्न ये कराए कि श्रीलंका में कौन सा धर्म है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको तो बौद्ध धर्म या फिर हिंदू धर्म या फिर ईसाई धर्म या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है श्रीलंका में जो है ना दोस्तों बौद्ध धर्म है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि राजनीतिक दल का आशय है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया अफसरों के समूह से या फिर सेनाओं के समूह से या फिर व्यक्तियों के समूह से या फिर किसानों के समूह से। तो फ्रेंड है राजनीतिक दल का जो आशय है ना ये व्यक्तियों के समूह से है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब प्रश्न क्या करा है कि नेपाल में अब क्या है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको जो राजतंत्र या फिर लोकतंत्र या फिर दोनों, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है नेपाल में जो है ना अभी क्या है वही आपको बताना है, तो लोकतंत्र है जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में दिया हुआ है। बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न क्या करा है कि लोकसभा में निर्वाचन है तो कुल सीटों की संख्या कितनी है। तो फ्रेंड यहाँ पे लोकसभा में निर्वाचन के लिए जो कुल सीटों की जो संख्या होती है ना, कितना सीट होती है, 542 या फिर 544 सीटें या फिर 543 सीटें या फिर 545 सीटें। तो लोकसभा में निर्वाचन के लिए कुल सीटों की जो संख्या होती है ना दोस्तों, कितना सीटें होती है, 543 सीटें होती है निर्वाचन के लिए, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम फाइनली जो है ना क्लास टेन के civics के मोस्ट इंपॉर्टेंट है तीस काफ़ी महत्वपूर्ण objective क्वेश्चंस को यहाँ पे पढ़ा चुके जो exam में पूछे जाएंगे। अगर आप इस बार exam देने वाले हैं ना तो ये तीस क्वेश्चंस को याद कर लीजिएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये तीस प्रश्न में से आप कितने प्रश्न यहाँ पे सही और सटीक आंसर दे पाए, इसका जवाब जो है ना आप हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप में फटाफट से जुड़ जाइए। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. Simply इस नंबर को सेव कीजिए, आप हेलो कीजिए, आपको जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप में तुरंत जोड़ दिया जाएगा। और दोस्तों वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है तो फटाफट से जाइए, आज का धमाकेदार टेस्ट को दे दीजिएगा। फिर मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में। Thank you, Vande Mataram.